हर फ्राइडे थिएटर्स में फिल्में एक उम्मीद के साथ रिलीज होती हैं कि उन्हें हिट, सुपर हिट या फिर ब्लॉकबस्टर का टैग लेकर जाना, मगर ये पब्लिक डिसाइड करती है कि उस फिल्म को हिट होना है या फिर फ्लॉप। तो ऐसी एक फिल्म आज रिलीज हुई है yodha, जिसका फ्यूचर पब्लिक डिसाइड करेगी कि ये फिल्म हिट होगी, सुपर हिट होगी या फिर फ्लॉप। फिल्म का नाम है yodha. इस फिल्म में sidhart malholtra एक आर्मी कमांडो का रोल प्ले कर रहे हैं and of course he looks good as in army role. इससे पहले शेरशाह में हम उन्हें सेम रोल में देख चुके हैं। तो चलिए बात करते हैं कैसी है फिल्म। टोटल पांच पॉइंट के बारे में बात करूंगा, इसी में डिसाइड होगा कि ये फिल्म आपको क्यों देखनी चाहिए और क्यों नहीं। पॉइंट नंबर वन, इस फिल्म की स्टोरी ना तो बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और ना ही बहुत ज्यादा वीक है। जैसी भी है, ढाई घंटे की ये फिल्म आपको आपके सीट पर बांधे रखती है और आराम से इसके साथ देखने वाला कनेक्टेड रहता है जब तक फिल्म की कहानी खत्म नहीं होती। पॉइंट नंबर टू, इसका ट्रेलर देखकर सब लोग पहले से ही डिसाइड करके बैठे थे कि हाँ ये बस एक हाईजैक अटैक है और सेम बेस पर कहानी रन कर रही है, मगर ये उससे बिल्कुल डिफरेंट है। हालांकि कहानी हाईजैक से स्टार्ट होती है मगर एंड उससे मिसमैच करता है, तो जरूर कुछ अलग है फिल्म के अंदर। ट्रेलर देखकर अगर आपने इसकी कहानी डिसाइड कर रखी है तो उससे टोटली डिफरेंट है ये फिल्म। पॉइंट नंबर तीन, सिद्धार्थ का एक अकेला yodha होना भी चूतियापा है। देखो, yodha नाम एक यूनिट है जो टीम वर्क की तरह काम करती है और उस टीम में सात आठ ऑफिसर्स हैं जिनको yodha का टैग मिला है। मगर जब जब फिल्म में आतंकवाद से लड़ने की बात आती है वहां सिर्फ सिद्धार्थ ही उनसे लड़ रहे होते हैं और बाकी के yodha ऑफिसर्स उस बीच कहाँ हैं किसी का कुछ पता नहीं। एक अकेला सिद्धार्थ ही प्लेन हाईजैक को भी बचा रहा है, पूरे पाकिस्तान को भी प्रोटेक्ट कर रहा है और उस बीच वो टेररिस्ट से भी लड़ रहा है और गोलियां भी खा रहा है और सस्पेंड फिर भी सारे ऑफिसर्स हो रहे हैं जो इस yodha यूनिट के मेंबर्स हैं। अब ये कैसे पॉसिबल है, I don't. Point number चार, इंटरवल तक फिल्म का स्ट्रॉन्ग होना, लेकिन एंड इसका मुझे थोड़ा वीक लगा क्योंकि वो काफी ज्यादा प्रेडिक्टेबल था, लेकिन इंटरवल तक ये फिल्म गूजबम्प्स देगी। एक सीन को बार बार देखने का मन करेगा वो इसके फाइट सीन्स की वजह से जो काफी ज्यादा रियल लगते हैं, मगर एरोप्लेन का सीन हवा में उतना ज्यादा इफेक्टिव नहीं था, देखकर अनरियल सी फीलिंग आ रही। और अच्छा होता अगर वीएफएक्स सीजीआई लगाकर एरोप्लेन वाले सभी सीन्स बनाए जाते, जिन्हें देखकर फिल्म का कॉन्सेप्ट थोड़ा और मजबूत लगता, मगर ठीक है वो उतना बड़ा इशू नहीं है, उस पर ध्यान नहीं जाएगा। पॉइंट नंबर पांच, देखो सच में जब तक पाकिस्तान का नाम फिल्म के अंदर नहीं आया था स्टोरी तब तक अच्छी भी लग रही थी, मगर जैसे ही पाकिस्तान का नाम इसमें इन्वॉल्व हुआ कहानी अपने वीक पार्ट में घुस गई। कुछ टेररिस्ट हैं जो हैं तो पाकिस्तानी, लेकिन खत्म भी वो पाकिस्तान को ही करना चाहते हैं और वहां के पीएम को भी। क्यों, ये जानने के लिए ये फिल्म आपको देखनी होगी। बाकी सिद्धार्थ के अलावा दिशा पाटनी का रोल आपको इंटरेस्टिंग लगेगा, जो आप उनके बारे में सोच रहे हो इस फिल्म को देखने से पहले उससे बिल्कुल डिफरेंट है और अनएक्सपेक्टेड भी। राशि खन्ना, जिन्हें इग्नोर बिल्कुल नहीं किया जा सकता, उनकी एक्टिंग भी काफी अच्छी है। ओवरऑल बात करूं तो कहानी अच्छी है, देखने लायक है, वन टाइम वॉच है। हिंदुस्तान पाकिस्तान वाली फिर से घिसी पिटी कहानी नहीं है। सिद्धार्थ की एक्टिंग, उनका एक्शन देखने लायक है। मेरी तरफ से इस फिल्म को 3.5 स्टार। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।